Hello friends, welcome to number1study. इस वीडियो में हम देखेंगे class 3 evs की बुक का chapter number 11 from here to there. इस चैप्टर का एक्सप्लेनेशन और सभी क्वेश्चन आंसर। सो स्टार्ट करते हैं। एक्सप्लेनेशन देखते हैं। यहाँ पे एक पोएम है जिसमें आपको बोला है come on children let's play a game. बच्चों आ जाओ एक गेम खेलते हैं। Climb aboard the chugging train. Chugging क्यों बोला है यहाँ पे देखो, अबॉर्ड जाना है, छगिंग ट्रेन इसीलिए क्योंकि ट्रेन की साउंड पता है ना आपको, छुक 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 आती है, सो इसीलिए छगिंग बोला है। Blow your whistles and take your seats on to shoulders if you please. यहाँ पे बोला है कि आप विसल्स बजाओ, अपनी अपनी सीट्स पकड़ लो, जैसा आप कर सकते हो वैसे करो। फिर बोला है फॉरवर्ड बैकवर्ड बैकवर्ड फॉरवर्ड, आगे पीछे पीछे आगे, बट इन ए लाइन, लेकिन लाइन में चलो। डोंट रन आउटवर्ड, लाइन से बाहर मत निकलो। स्टे इन लाइन, लाइन में रहो। एंड शट योर आईज, और अपनी आंखें शट मतलब बंद रखो। With open eyes you will nothing spy, और आंखें खुली न-, नहीं रखनी है। अगर आप आंखें खुलते हो ना तो क्या होगा, आपको समझ में आएगा ना कि फिर ये ट्रेन नहीं है, है ना। सो आंखें बंद रखनी है। छुक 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 the train is on its way, stop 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 all the station से। फिर देखो यहाँ पे बोला है कि ट्रेन अपने रास्ते पे निकल गई है, छुक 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 कर रही है और स्टॉप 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 करती कहाँ, जब भी स्टेशन आते हैं। On roads of iron we move to and fro, iron के रोड पर ही चलती है ट्रेन, बराबर है। सो यहाँ पे बोला है ऑन रोड्स ऑफ आयरन हम कैसे मूव करते हैं, टू एंड फ्रो मूव करते हैं। Here come the lights and there they go. और क्या होता है, थोड़े टाइम के लिए लाइट दिखती है ट्रेन के अंदर और थोड़े टाइम के बाद लाइट चली जाती है। ऐसा क्यों होता है, जब भी ट्रेन एक टनल में से गुजरती है, ठीक है, पास होती है, तो क्या होता है, अंधेरा छा जाता है ना ट्रेन के अंदर, और जैसे टनल के बाहर निकलती है तो फिर से लाइट आती है। Across the meadows over the hills, देखो कहाँ कहाँ मीडोज में से अगर जाती है ट्रेन, हिल्स के पास से जाती है। Past ageing farmers, temples, mills, past villages, wells and a lush green field with broken walls and a potato field. इन सभी चीज़ों को पास्ट करते हुए आगे निकल जाती है। फिर यहाँ पे बोला है छुक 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 the train is on its way, stop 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 all the station से। फिर से वही है कि ट्रेन अपनी छुक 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 करते करते अपने रास्ते पे निकल गई है और स्टेशन आते ही स्टॉप कर देती है। क्लाउड कैसे है, स्मोकी क्लाउड्स है, ठीक है। यहाँ पे फेयर्स एंड क्राउड्स बोला है तो लोगों की बहुत ही ज़्यादा इसमें भीड़ है। विलेज फेयर है, राइडर्स मेयर्स पर है, बर्ड्स का फ्लॉक्स है, ठीक है, हर्ड्स का क्लस्टर्ड है, ब्रिजेस एंड पाथ्स होते हैं ट्रेन के लिए, धोबी घाट से, स्मॉल टी शॉप्स है एंड पडल्स एंड फ्लॉक्स है। तो ये सभी चीज़ें आती कहाँ, ट्रेन के रास्ते में। छुक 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 the train is on its way and stop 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 all the station से। सो यहाँ पे हमारी पोएम कंप्लीट होगी। ये एक हिंदी की पोएम थी, ठीक है, और इसका ट्रांसलेशन किया गया इंग्लिश में। इसके पोएट कौन है, हरे हरेंद्र नाथ चट्टोपाध्याय, ठीक है।
अब देखते इसके question answers. How did you like the poem? आपको पोएम कैसी लगी? यहाँ पे लिखोगे आई लव द पोएम, मुझे पोएम बहुत पसंद आई। Have you ever travelled in a train? When? क्या कभी आपने ट्रेन से ट्रैवल किया है और कब किया है? सो एक सैम्पल आंसर देखते हैं इसका। यहाँ पे लिखा है yes I travel in a train, मैंने ट्रेन में ट्रैवल किया है। Every time we go to my grandma's place in summer holidays. आप यहाँ पे लिख सकते हो आप जिसके भी घर जाते हो ट्रेन से। सो यहाँ पे लिख देना कि मैं हर हॉलीडे उनके घर जाता हूँ, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, can a train move anywhere, why? यहाँ पे बोला है कि क्या ट्रेन कहीं पे भी मूव करती है और वाई। सो इसका आंसर होगा no, a train cannot move anywhere. Train कहीं पे भी मूव नहीं करती, it can move only on the rails. जो पटरियाँ होती है ना, रेल्स होती है, तो इन्हीं पर से ट्रेन चलती है, कहीं पे भी नहीं जाती। What is meant by roads of iron? Roads of iron बोला गया था, सो रोड्स ऑफ आयरन का मीनिंग क्या होता है? तो रोड्स ऑफ आयरन मीन्स होता है iron rails on which the train moves. ऐसे होती है ना, अम, जहाँ से ट्रेन जाती है, ठीक है, यहाँ पर और यहाँ पर है ना, दोनों साइड से ट्रेन जाती है दो पटरियों से। सो इसे बोलते हैं आयरन, रोड्स ऑफ आयरन, ठीक है। What places did the train pass by, make a list. अब पोएम में हमने देखा कि ट्रेन कहाँ कहाँ से जाती है, तो उनकी लिस्ट बनानी थी। फर्स्ट तो था मिडोज, ओवर द हिल्स था, फार्मर्स अभी अभी लास्ट में हमने देखा है ना पोएम में, temples, mills, village wells and a lush green field and a potato field. So ये सब चीज़ें आपको पोएम में से लिख देनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, which vehicle have you travel in? कौन से व्हीकल में, व्हीकल में से आपने ट्रैवल किया है? और पूछा है write their names in your notebook, अपने नोटबुक में नाम लिख दो। तो ये तो सबका अलग अलग आएगा, है ना। यहाँ पे देखो एक सैम्पल आंसर है, I have travelled in bicycle, मैंने बाइसिकल से ट्रैवल किया, बाइक से किया, ऑटो से, कार से, बस, ट्रेन एंड एरोप्लेन, ठीक है। तो जितने भी, अम, व्हीकल से आपने ट्रैवल किया है आप सभी के नाम लिख दो, ठीक हो गया। नेक्स्ट पे आते हैं, come let's meet some children and find out how they spend their vacations. आते हैं और कुछ बच्चों से यहाँ पे हम मिलते हैं और जानते हैं कि कैसे ये लोग अपनी वेकेशन स्पेंड करते हैं। अब यहाँ पे ये जो फर्स्ट गर्ल है बता रही है, I went to my uncle who lives in Delhi, मैं अपने अंकल के घर जाती हूँ, ठीक है। वेकेशंस जब भी होते वो कहाँ रहते हैं, दिल्ली में रहते हैं। Earlier we use to go from the railway station to his house in a, अब ये क्या है, बस है, ठीक है, बस से जाते थे वो उनके घर। फिर क्या हुआ, but this time it was great fun, we went by the train. लेकिन इस बार हम किससे गए, ट्रेन से गए। Which went through an underground tunnel, जो कहाँ से गई थी, अंडरग्राउंड टनल के अंदर से गई थी, ठीक है। We did not even come to know were running, ये जो है ना क्या है, ये carts, carts were running on the road above the tunnel. मतलब देखो we do we did not even come to know, मतलब हमें पता भी नहीं चला कि टनल के ऊपर से कौन जा रही थी, ये फोर व्हीलर्स जा रही थी। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं। अब ये देखो बॉय क्या बता रहा है, it was my bua's wedding, मेरे बुआ की शादी थी। I met many relatives, मैं बहुत सारे रिलेटिव्स से मिला। We had a good time eating, हम लोगों ने बहुत अच्छा खाना खाया, ड्रिंक किया एंड खेले भी। भैया came from America in an, जो भैया थे वो अमेरिका से आए थे। किससे आए थे? एरोप्लेन से आए थे। Imagine he came from so far but reached here in one day. Imagine करो कि वो इतनी दूर से आए, अमेरिका से आए, ठीक है, दूसरी कंट्री से, लेकिन वो एक दिन के अंदर आ गए अपनी कंट्री में। बुआ लुक्ड वेरी ब्यूटीफुल, बुआ बहुत सुंदर दिख रही थी। When she was going in the, इसे क्या बोलते हैं ना, इसे आ, डोली हिंदी में बोलते हैं ना। सो यहाँ पे बैठकर जब बुआ आई तो बहुत सुंदर दिख रही थी। अब ये जो गर्ल है ये बता रही है I went to my nani's house, मैं अपने नानी के घर गई थी Kerala. Where she lives there is water everywhere, वो जहाँ पे रहते हैं वहाँ पे तो पानी ही पानी होता है, ठीक है, क्योंकि केरला में है। From the station we could have taken, ये क्या है, बस, तो हमने बस ली और अ टैक्सी भी ले सकते टू रिच हर हाउस, उनके घर तक जाने के लिए या तो बस लेना पड़ता है नहीं तो टैक्सी। इंस्टेड we टुक, लेकिन हम लोगों ने क्या लिया था, ये क्या है भाई, ये बोट है, है ना, तो हमने बोट ली straight to her house. It felt a little strange but we had fun. थोड़ा सा स्ट्रेंज था लेकिन हमें बहुत मज़ा आया इसमें। अब ये बच्चा बोल रहा है we went to Shimla during the vacation, vacation के टाइम हम लोग शिमला गए थे। द, ये क्या है, bus. The bus moved on the zigzag roads on high mountains. Mountain पे तो ऐसा ही रोड होता है, जिगजैग पता है आप लोगों को, ऐसा वाला, ठीक है, ऐसा वाला जिगजैग। तो ऐसे ऐसे रास्ते से पहले बस ऐसे जाएगी, फिर ऐसे, फिर ऐसे, फिर ऐसे, ठीक है। सो ऐसे जा रही थी। Very scary when we look down, जब भी हम नीचे देखते थे बहुत ही डरावना लगता था। We had to walk long distance in Shimla, हमें शिमला में बहुत चलकर भी जाना पड़ा। माय दादी would get tired very quickly, लेकिन जो दादी थी वो तो बहुत जल्दी थक गई थी। टायर्ड मतलब थकना। We would make her ride on, तो फिर हम लोगों ने उन्हें कहाँ बिठाया, हॉर्स पर बिठाया। I never got tired, लेकिन मैं नहीं थका था। आई एंजॉय वॉकिंग, मैं तो भाई चलने में ही मज़े ले रहा था। माय खाला lives very close to our house. अब ये बोल रहे कि मेरी जो खाला है, खाला मतलब मौसी, मेरे घर के पास, मतलब घर से ज़्यादा डिस्टेंस पे नहीं है। Whenever I feel like going to her, जब भी मुझे मेरा मन करता है कि मैं उनके घर जाऊँ, I quickly climb on my bicycle, तो मैं अपनी बाइसिकल निकालती हूँ and rush to her place, और उनके घर की तरफ निकल जाती हूँ। माँ and Chhotu have to take a, अब ये क्या है, रिक्शा है ना, rickshaw to go to nani's house. नानी के घर जाने के लिए उन्हें क्या लेना पड़ता है, रिक्शा लेना पड़ता है, क्योंकि दो लोग जा रहे हैं। So अब ये बच्चा बोल रहा है I went to my mama ji's village, मैं अपने मामा जी के गांव जाता हूँ। From the railway station there is no bus going to his village. देखो गांव है ना, सो कोई बस नहीं जाती अंदर गांव के। So we went in a, ये क्या होती है, बुलक कार्ट, बैलगाड़ी। सो हम लोग बैलगाड़ी में बैठ के जाते हैं, बैलगाड़ी से, ठीक है। We crossed lush green fields on the way to the village. जब गांव में जा रहे होते इस बैलगाड़ी से, बुलक कार्ट से, तो बहुत सारे हमें लश ग्रीन फील्ड दिखते हैं, हरे भरे खेत दिखते हैं। I love the sound of the bells tied around the necks of the bulls. और इन बुल्स के ना नेक के पास यहाँ पे बेल लगी हुई रहती है, जब चलते ना बहुत अच्छी साउंड आती है, बहुत मज़ा आता है बुलक कार्ट में भी बैठने का। Which all vehicles did the children travel in. अब यहाँ पे बोला है विच ऑल व्हीकल, वो सभी व्हीकल्स क्या थे जो बच्चे बैठे हुए थे सभी, मतलब एक एक बच्चा बोल रहा था ना कि यहाँ से यहाँ जाने के लिए बस लेनी पड़ती है, नहीं तो फिर मैं बाइसिकल से जाती हूँ, ऐसा सब कुछ। सो बस का, अ, वहाँ पे नाम लिया गया था, ट्रेन थी, कार, ठीक है, फ्लाइट, एरोप्लेन, टैक्सी भी थी, cycle, boat, horse and rickshaw. ठीक हो गया। नेक्स्ट पे आते हैं, how would you choose to go from your house. आप अपने घर से इन जगहों पर जाने के लिए क्या चूज़ करेंगे। To the place written below write in the box. So box में आपको लिख लेना है कि आप किससे जाओगे, ठीक है। ये किस पर डिपेंड करता है कि आपके घर से वो जो प्लेस है वो कितने डिस्टेंस पर है, है ना। सो देखो अब यहाँ पे योर लिखा है, हम यहाँ पे लिख देते हैं हाउस, ठीक हो गया। यहाँ पे लिखेंगे हम हाउस, ये हमारा हाउस है। हाउस से मार्केट अगर हमें जाना है सो हम क्या करेंगे, पहले तो हमें देखना है कि हाउस से मार्केट कितने डिस्टेंस पर है। अगर ज़्यादा नहीं है तो हम चल कर भी जा सकते हैं। स्कूल जाना है तो भाई बस से जाएंगे, थोड़े डिस्टेंस पे होती है। फ्रेंड्स के घर जाना है तो फ्रेंड भी हमारे घर के पास का ही होता है, थोड़े थोड़े से डिस्टेंस पे होता है, एक दो कॉलोनी छोड़ के, सो साइकिल से जाएंगे। नानी के घर जाना है ट्रेन से जाएंगे, ठीक है। और अगर हमें कहाँ जाना हो अक्रॉस आर रिवर, रिवर को क्रॉस करके जाना है सो बोट से जाएंगे। Relatives who lives in hilly areas, जो हिली एरियाज में होते हैं उनके घर तो भाई हॉर्स से जाएंगे, ठीक है। और ये तो हो गया था स्कूल जाना है सो बस से जाएंगे। अब यहाँ पे है how would you keep yourself safe while travelling. जब आप ट्रैवल करते हो तो खुद को सेफ कैसे रखोगे, इसके बहुत सारे आते हैं, ठीक है, प्रिकॉशंस आपको लेने हैं जब आप ट्रैवल करते हो तो कैसे ट्रैवल करना है, ठीक है। नेक्स्ट पे देखते हैं, Write in front of each picture what are the vehicle is used for. अब हर एक पिक्चर के आगे आपको लिखना है कि ये जो पर्टिकुलर व्हीकल है किसके लिए यूज़ होती है। इन द स्पेस प्रोवाइडेड, जो भी यहाँ पर स्पेस प्रोवाइड है। ड्रॉ द पिक्चर्स, आपको पिक्चर ड्रॉ करना है कुछ व्हीकल्स के जो नहीं होंगी तो, और आपको उनके नाम लिखना है और किसके लिए यूज़ होता है वो भी लिखना है। Are all this vehicle use for our travel. क्या ये सभी व्हीकल हमारे ट्रैवलिंग के लिए यूज़ होती है, वो भी हमें बताना है। सो यहाँ पे हम फर्स्ट पिक्चर की बात करते हैं, तो ये किसके लिए यूज़ होती है, किसके लिए यूज़ होती है? सेलिंग वेजिटेबल। इस पर है ना सब्जियाँ होती हैं, है ना, फ्रूट्स वगैरह होते हैं जो बेचे जाते हैं, एंड अदर ग्रॉसरीज भी होती है। जहाँ आपने देखा होगा है ना, ऐसी गाड़ी लेकर आते लोग, कोई सब्जी रखते, कोई या फिर कुछ चीज़ें रखते जो बेचने के लिए लाते। अब अगर इसकी बात करें तो used for delivery of several product, several बहुत सारे प्रोडक्ट के डिलीवरी के लिए यूज़ होता है। अब इसकी बात करें तो यूज़ बाय डिसेबल्ड, मतलब जो लोग चल नहीं सकते ना वो लोग इसका यूज़ करते in order to move from a place to other, एक प्लेस से दूसरी प्लेस पर जाने के लिए जो लोग डिसेबल होते, चल नहीं सकते, इसका यूज़ करते हैं। नेक्स्ट देखते हैं, अब ये क्या है, ये जो पिक्चर है इसे आ, इसका यूज़ देखो, used for activities related to farming. खेतों में जो भी एक्टिविटीज़ होती है ना उनके लिए इसका यूज़ होता है। ट्रैक्टर है ना वो। नेक्स्ट पे आते हैं, अब ये जो है इसका यूज़ है used for carrying passenger, passenger को कैरी करती है, यहाँ से वहाँ लेके जाती है। दूसरी ये जो है एम्बुलेंस है ना, use for carrying patient, patient को लेके जाती है। अब अगर इसकी बात करें तो ये क्या है, use for carrying two people at a time, एक ही टाइम पे दो लोगों को एक जगह से दूसरी जगह लेके जाती है। और ये क्या है फिर, इसका यूज़ क्या है, use to carry student from home to school, school bus है, ठीक है, या फिर आ, स्कूल से घर तक ला के छोड़ देती है। अब यहाँ पे आपको बोला है name of some vehicles are given in the centre of a wheel. इस व्हील के सेंटर में कुछ व्हीकल के नाम दिए हैं। देखो यहाँ पर ये जो है ना, यहाँ पर भी व्हीकल के नाम है और यहाँ पे भी व्हीकल के नाम है। आपको करना क्या है पहले वो समझ लो। Join this on one side to the number of wheels. अब आपको देखना है टू व्हीलर है, ठीक है, थ्री व्हीलर्स है, ऐसा आपको चेक करना है। Each vehicle has and on the other, join them to what is use to run them. और दूसरे साइड में है ना, यहाँ पर ये लोग हैं कि जो इन्हें चलाते हैं। तो देखो ये हो गया सेंटर, ठीक है, ये वाला पोर्शन, और यहाँ पर जो है ये चलाने वाले लोग हैं, और यहाँ पर व्हील्स की बात की जा रही है कि किसके लिए कितने व्हील्स होते हैं। तो ये काम ना आप भी कर सकते हो। अगर हम बस की बात करें तो बस में कितने व्हील्स होते हैं आप देख लो, पेयर लगा लो, ठीक है, और किस पे चलती है वो देख लो। बुलक कार्ट जो है कौन चलाता है, वो कार्ट कौन चलाता है, स्कूटर कौन चलाता है, रिक्शा कौन चलाता है, और इनके व्हील्स कितने होते हैं। सो ये आपके लिए काम है, आप कर सकते हो। ट्रक को कितने व्हील्स होते हैं, ट्रक कौन चलाते हैं, बाइसिकल को कितने व्हील्स होते हैं, बाइसिकल कौन चलाता है। ईजी है वैसे, आप ये आपको करना है। नेक्स्ट पे आते हैं, Find out from your elder, अपने बड़ों से आपको फाइंड करना है। How did people travel 50 years ago, 50 साल पहले लोग कैसे ट्रैवल करते थे। Were the present means of travel available at that time also, क्या आज जो ट्रैवल करने के जो भी व्हीकल अवेलेबल है क्या वो पहले भी थे क्या, ये उनको पूछना है आपको, ठीक है। Can you imagine which vehicle people will use for travel 20 years from now. आज से 20 साल पहले लोग कौन से व्हीकल का यूज़ करते थे ट्रैवल करने के लिए। आस्क योर फैमिली मेम्बर, अपने फैमिली मेम्बर को पूछ लो। And friends, find fill in the table, cycle का ज़्यादा यूज़ करते थे। You can add more, आप अपने से और भी ऐड कर सकते हो। देखो यहाँ पे whom you ask and their answer. अब अगर आप खुद को पूछोगे तो आप लिखोगे यहाँ पे क्या लिखोगे, सोलर पावर्ड बाइसिकल, ठीक है। फ्रेंड को पूछते हो वो बताएगा बैटरी, इलेक्ट्रिसिटी, मोटरसाइकिल। चाचा को पूछोगे वो बताएंगे सोलर पावर्ड कार्स, ठीक है। अगर टीचर को पूछते हो बताएंगे इलेक्ट्रॉनिक पब्लिक ट्रांसपोर्ट का यूज़ करते हैं। मम्मी को पूछोगे इलेक्ट्रॉनिक स्मॉल कार्स का बताएंगे। डैडी को पूछोगे सोलर पावर टैक्सी, तो सभी डिफरेंट डिफरेंट आपको बता देंगे। तो आगे देखते हैं अभी योर ओन ट्रेन, आपकी खुद की train. With the help of the picture make a toy train. अब पिक्चर का यूज़ करके आप टॉय ट्रेन बना सकते हो यूजिंग एम्प्टी मैच बॉक्सेस। ये तो भाई सब लोग बनाते हैं अपने बचपन में मैच बॉक्स की गाड़ी, ठीक है। नेक्स्ट पे आते हैं, if anybody makes a छुक छुक sound you know at once that it is being made for a train. छुक छुक साउंड ट्रेन का होता है ना। From the sounds given below can you tell which vehicle it is. अब यहाँ पे कुछ साउंड्स हैं जिन्हें रीड करके आपको बताना है कि किस व्हीकल के। वन एग्जाम्पल इज गिवन, एक एग्जाम्पल तो वही यहाँ पे गिवन है, जैसे कि छुक छुक ट्रेन का होता है, तो पिन पिन किसका होता है, स्कूटर का, पॉम पॉम होता है ट्रक का, टुप टुप होता है हॉर्स कार्ट का, घर घर होता है मोटरसाइकिल का, ट्रिंग ट्रिंग होता है बाइसिकल का। ठीक हो गया, नेक्स्ट पे आते हैं। These are the sounds of single vehicle. ये जो साउंड्स है ये एक एक व्हीकल के है। How does it sound when many vehicles run together on the road making different noises. सोचो कैसा लगेगा अगर सभी व्हीकल्स एक साथ नॉइस मतलब अपनी वॉइस निकालते, साउंड निकालते, सभी के सभी व्हीकल्स, ठीक है, रोड पर। Isn't there a lot of noise, क्या वहाँ पे बहुत ज़्यादा नॉइस नहीं होगा? सो इसका आंसर क्या होगा, यस, है ना, ऐसा होता भी है। Yes there is a lot of noise, बहुत ज़्यादा नॉइस होगा। When many vehicles run together on the road, जब सभी के सभी व्हीकल्स रोड पर रन करेंगी, it gives a collective disturbing sound, और इनसे क्या बनेगा, बहुत ही डिस्टर्ब करने वाला नहीं कि साउंड बनेगा सबसे, और बनता भी है रोड पर, ठीक है। रोड पे तो सभी टाइप के व्हीकल्स चलती है। Where have you heard the maximum noise, सबसे ज़्यादा नॉइस आप लोग कहाँ सुनते हो, कहाँ सुनते हो, एट द ट्रैफिक सिग्नल्स।
Do you like so much noise, why? क्या आप बहुत ज़्यादा नॉइज़ पसंद करते हो और वाई, इसका रीज़न। सो इसका आंसर तो भाई सबका नो होगा, है ना। No, I don't like so much noise because it is very disturbing. बहुत डिस्टर्बिंग होता है, सो हमें तो बिल्कुल भी पसंद नहीं है बहुत ज़्यादा नॉइज़। अब यहाँ पे देखो एक पिक्चर गिवन है, ठीक है, आग लगी हुई है और आग बुझा रहे हैं, ठीक है। अब यहाँ पे क्वेश्चन क्या है, what all can you see in the picture. इस पूरे पिक्चर में आप क्या देख पा रहे हो? एक बिल्डिंग है जिसमें आग लगी हुई है, ठीक है, और लोग उस आग को बुझा रहे हैं। और साइड में देखो एम्बुलेंस दिख रही है, पुलिस की गाड़ी दिख रही है, ठीक है। अब इसका आंसर हम लिखेंगे, in the picture a building has got fire. Building में आग लग गई है। The fireman are trying to put it off. और फायरमैन जो है वो ट्राई कर रहे इस आग को बुझाने का। There are two fire trucks, और दो फायर ट्रक्स है, अ पुलिस वैन भी है एंड एन एम्बुलेंस भी वहाँ पर है। देखते फायर ट्रक्स कहाँ पे है। अच्छा, ये जो रेड कलर के है ना, ये फायर ट्रक्स है, ठीक है, दो फायर ट्रक्स है यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, which vehicle can you see in the picture. Picture में आप कौन कौन सी व्हीकल देखते हो? तो फायर ट्रक से वहाँ पे, पुलिस की वैन है और एम्बुलेंस है। What are this vehicle usually used for? In vehicle का यूजुअली यूज़ क्या होता है? सो इसका यूज़ होता है, फायर ट्रक्स की बात करें तो फायर ब्रिगेड वैन बोलते हैं जिसे, आर यूज्ड बाय फायरमैन, इसका यूज़ करते हैं to go any place which has got fire. जिस किसी भी प्लेस पर अगर आग लग गई हो सो बुझाने के लिए ये फायर ट्रक्स जाते हैं, ठीक है। The fire trucks contain a lot of water. In fire trucks के अंदर होता क्या है, बहुत ज़्यादा वाटर होता है। ग्राउंड एंड एरियल लैडर्स होते हैं यहाँ पर, ठीक है, और ऐसी बहुत सारी चीज़ें। Police van is use by police man. कौन यूज़ करते हैं पुलिस वैन का? पुलिस मैन करते हैं। To move from one place to another, एक जगह से दूसरी जगह पर जाने के लिए। Ambulance is use to carry patient. Ambulance तो क्या करते हैं, पेशेंट को कैरी करते हैं ना, घर से हॉस्पिटल तक लेके जाते हैं। अब यहाँ पे बोला है look at the box boxes in the picture. Picture में दिए गए बॉक्सेस को देखो। On the top draw them in the correct sequence. Correct sequence में लगाओ। जैसे कि यहाँ पे फर्स्ट नंबर है, सेकंड नंबर है, आपको क्या करना है, करेक्ट सीक्वेंस में लगाना है। इन द बॉटम बॉक्सेस, नीचे और भी बॉक्सेस है, कलर करना है। What did you get it, what did you get, तो आपको क्या मिलेगा। राइट इट्स नेम, उसका नाम लिख दो। देखो यहाँ पर है ना कुछ ऐसे दिखाए गए हैं ना, कुछ नंबर से, कुछ पार्ट से। आपको सिंपली क्या करना है, एक एक पार्ट्स को वन टू थ्री है ना। देखो यहाँ पर नंबर है, ये जो है ये फर्स्ट नंबर है, सेकंड नंबर है, ये थर्ड, फिर ये फोर्थ। तो इन पार्ट्स को आप क्या करोगे, ऐसे सीक्वेंस में लगाना है बस। फिर आपका एनिमल यहाँ पे रेडी हो जाएगा। देखो जब ज्वाइन करते तो क्या बनता है, यहाँ पे फर्स्ट पार्ट, ये सेकंड पार्ट, ये थर्ड, ये फोर्थ, फिफ्थ, सिक्स, सेवन्थ, ऐसे ज्वाइन कर लोगे। सो कौन सा एनिमल बन रहा है यहाँ पे, क्या बोलते हैं इसे, एलिफेंट। तो आप नाम लिख लोगे इस एनिमल का, एलिफेंट। यहाँ पे हमारा चैप्टर का एक्सप्लेनेशन, सभी क्वेश्चन आंसर सॉल्व हो गए।
वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। Thank you.